दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम HafteKiBaat के साथ मैं उर्मिलेश। उत्तर प्रदेश के चुनाव के पहले चरण के मतदान के बाद ऐसा लगता है कि भारतीय जनता पार्टी के खेमे में कुछ उदासी है, कुछ बेचैनी और घबराहट है। और यही कारण है कि कर्नाटक में हिजाब के मसले को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा चढ़ाकर पेश किया जा रहा है। एक अचरज की बात यह है कि जब इन पांच राज्यों के चुनाव, खासकर उत्तर प्रदेश जो बहुत महत्वपूर्ण है किसी भी दल के लिए, भारतीय जनता पार्टी के लिए भी और अन्य दलों के लिए भी, जब ये उत्तर प्रदेश के चुनाव में सरगर्मी तेज हो गई और भारतीय जनता पार्टी को जब लगा कि वो बहुत कांटे के मुकाबले में है और ये मुकाबला किसी भी तरफ जा सकता है, तब अचानक अचानक कर्नाटक के मसले को काफ़ी बढ़ा चढ़ाकर पेश किया जाने लगा और टेलीविज़न चैनलों के जरिए, खासकर जो टीवी पुरम है, जो आमतौर पे सत्ताधारी जो दल है उसकी एक तरह से ऐसा लगता है कि जैसे उसके नक्शे कदम पर सारा कुछ कंटेंट वहां तय होता है, उस पे दिन रात इसी को दिखाया जाने लगा। और यही नहीं, उधर मंड्या और उडुपी जैसे शहरों में कर्नाटक के हंगामा बढ़ गया। अब सवाल इस बात का है कि हिजाब का मसला चुनाव के दौरान ही क्यों इतने जोशो खरोश के साथ उठा, सोचने की बात है। और दूसरी बात कि आखिर हिजाब का मसला उठा ही क्यों, ये कौन सा ऐसा मसला है? आप अगर विद्यालयों में, स्कूलों में, कॉलेजों में धार्मिक पहचान वाले, धार्मिक प्रतीक वाले, धार्मिक कलर वाले तमाम कार्यक्रम, कर्मकांडी कार्यक्रम तक करते और कराते हैं हिंदी हार्टलैंड में, तो आखिर अगर कर्नाटक में, तमिलनाडु में, केरल में या किसी भी प्रदेश में अगर लड़कियां अपने सर को ढक कर चल रही हैं, किसी मजहब को मानने वाली, उनकी आस्था अगर किसी उस उसके धार्मिक मूल्य में है, तो आपको परेशानी क्या है? जब टीका लगाकर, लाठी लेकर और भगवा गमछा अपने गले में लटकाकर शहर में हुड़दंगई की जाती है, तब आपको बहुत बहुत अच्छा लगता है, बहुत आध्यात्मिक वो लगता है। संतों और साधुओं के वेश को अगर हुड़दंगी पहन लें और उसके जरिए शहर में हुड़दंग मचाएं, तो क्या इसको आप संत ही कहेंगे? लेकिन शांतिपूर्ण ढंग से विद्यालय, विश्वविद्यालय, कॉलेज जा रही लड़कियां अगर अपने सर को ढक कर चलती हैं तो आपको बड़ी परेशानी है। मैं तो कहता हूं कि वो टी शर्ट पहने, जीन्स पहने या हिजाब लगाए, हिजाब पहने, इसका फैसला वो लड़कियां करें। आप कौन होते हैं करने वाले?
आपके विद्यालयों में, महाविद्यालयों में, विश्वविद्यालयों में जब सरस्वती वंदना की जाती है, सरस्वती की प्रार्थना की जाती है, विद्या का पर्यायवाची आप मानते हैं। थोड़ी देर के लिए सोचिए, दूसरे जो धर्म के लोग देश में हैं, आखिर भारत एक धार्मिक देश तो है नहीं, एक धर्मीय नहीं है, एक सेकुलर कंट्री है और सेकुलर संविधान है। आपने सभी धर्मों को समान कहा है, तो एक विद्यालय से लेकर विश्वविद्यालय तक जब तमाम धार्मिक कर्मकांड हिंदू रीति रिवाज के तहत होते हैं, तो किस तरह के संविधान को आप इंप्लीमेंट और एग्जीक्यूट कर रहे होते हैं? क्यों प्राइमरी स्कूलों में सरस्वती वंदना होती होती रही है और आज भी होती है? और आप क्यों नहीं कहते कि एक धर्म का ये नहीं होना चाहिए, सभी धर्मों की प्रार्थनाएं तब कराइए? तो हिंदू डोमिनेशन, हिंदू डोमिनेशन, हिंदू वर्चस्व आपको चाहिए, लेकिन संविधान ने आबादी के हिसाब से इस संविधान की संरचना नहीं की है। अब कल्पना कीजिए कर्नाटक के इन दो शहरों का नाम हम लोग बचपन से सुना करते थे, खासकर उडुपी। हम उत्तर भारत में भी उडुपी रेस्टोरेंट में डोसा और इडली खाना खाने के लिए लोग जाते रहे हैं। उडुपी रेस्टोरेंट्स के लिए मशहूर है, पूरे देश में उडुपी के लोगों के रेस्टोरेंट हैं और शानदार रेस्टोरेंट हैं। साउथ इंडियन डिशेज शानदार मिलती रही हैं। उसी तरह से मंड्या, मंड्या जो है शुगर केन के लिए मशहूर है पूरे देश में। शुगर केन का उत्पादन बहुत बड़े पैमाने पर वहां होता है। कावेरी सहित चार नदियों का शहर है, इलाका है, क्षेत्र है मंड्या। इन दो खूबसूरत शहरों को भगवाधारी हिंदुत्ववादी हुड़दंग मचाने वाले लोगों ने बदनाम कर दिया है, कुख्यात कर दिया है। तो उत्तर प्रदेश के चुनाव के दौरान आपको सर्जिकल स्ट्राइक जैसा कुछ नहीं मिला, आपको पुलवामा जैसा कुछ नहीं मिला, तो अब आपने कर्नाटक में हिजाब के इशू को उठा दिया है। और दुखद ये है कि न्यायालय में इतना विलंब हो रहा है। इस बीच में सारे विश्वविद्यालय, सारे कॉलेज 16 फरवरी तक कर्नाटक के बंद कर दिए गए हैं। क्या मसला है? अगर रोजगार के लिए विश्वविद्यालय बंद कराए गए होते, महंगाई के इशू पर भी बंद करा दिए होते कि छात्रों के लोगों, घरों, घर के लोगों को बहुत तबाही परेशानी है, महंगाई कम की जाए, शिक्षा का स्तर बढ़ाया जाए, विश्वविद्यालयों कॉलेजों में ऑफलाइन क्लासेज हों, पढ़ाई लिखाई हो, इसके लिए बंद नहीं हो रहा है। बंद इसके लिए हो रहा है कि लड़कियां, कुछ लड़कियां हिजाब क्यों लगा रही हैं, वो अपना सर ढक कर क्यों आती हैं। कहीं आप कहते हैं कि जींस नहीं पहनने देंगे, कहीं आप कहते हैं कि हिजाब नहीं लगाने देंगे। ये क्या है?
दोस्तों, इस मुद्दे पर जो आ, अमेरिका से लेकर और दुनिया के कई देशों ने प्रोटेस्ट किया है, सिर्फ भारत में प्रोटेस्ट नहीं हो रहा है, अमेरिकी जो एम्बेसडर, जो जो इंटरनेशनल जो फ्रीडम है रिलीजन की, उसका एक सेगमेंट वहाँ पर है, एक प्रकोष्ठ है, उसके जो एम्बेसडर हैं, एम्बेसडर एट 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 लार्ज, उन्होंने भी इस पर प्रोटेस्ट किया है। दूसरे और कई देशों की हुकूमतों ने प्रोटेस्ट किया है। इस पर हमारे विदेश मंत्री साहब, उनका ये कहना है कि अभी ये मसला कोर्ट में विचाराधीन है, इस पर दूसरे मुल्कों को ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है, इस पर ज़्यादा हस्तक्षेप करने की ज़रूरत नहीं है। अमेरिकी की जो संस्था है उसका नाम है इंटरनेशनल रिलीजियस फ्रीडम, उसके एम्बेसडर एट लार्ज हैं रशद हुसैन। इनका बयान पूरी दुनिया में चर्चा का विषय बना है और भारत की काफ़ी आलोचना हो रही है। तो इस तरह के मुद्दे को उठाने से क्या फ़ायदा, क्या नुकसान है, ये सामने आ रहा है दोस्तों। और दूसरी हमारी खबर है कि चौदह फरवरी चौदह फरवरी को उत्तर प्रदेश में दूसरे चरण के मतदान होंगे। सहारनपुर, रामपुर, देवबंद, बेहट, नजीबाबाद, नगीना, बिजनौर, मुरादाबाद, संभल, चंदौसी, अमरोहा, बदायूं, बरेली, शाहजहांपुर सहित पचपन सीटें, नौ जिलों की हैं ये पचपन सीटें। यहाँ पर सेकंड फेज का पोलिंग होगा। पहले फेज की पोलिंग के बाद जो माहौल हुआ है उससे जो समाजवादी पार्टी और आरएलडी का अलायंस है पहले के मुकाबले थोड़ा ज़्यादा उत्साहित नजर आ रहा है। बड़ी रैलियां हो रही हैं अलायंस की, और अलायंस के समर्थक जो अपने नेतृत्व की जो एक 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 कमजोरी कह लीजिए या एक सुस्तीपन कह लीजिए, उसकी वजह से बहुत दुखी थे, अब उनमें एक जोश आया है। उनको लगता है कि उनके नेता भी पहले के मुकाबले जोश के साथ थोड़ा स्मार्टनेस दिखा रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, और वो भी भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की तरह काफ़ी रैलियां कर रहे हैं, काफ़ी लोगों से मिलजुल रहे हैं। तो ये कुल मिलाकर चुनावी रंगत उत्तर प्रदेश में अब मतदान के बाद आई है, मतदान के पहले चरण के बाद आई है। देखना है कि सातवें चरण तक क्या स्थिति रहती है। लेकिन अलायंस को लेकर अभी भी आलोचना इस बात की हो रही है कि उत्तर प्रदेश के पूर्वी और सेंट्रल इलाके में कैंडिडेचर यानी प्रति प्रति जो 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 चुनाव लड़ने वाले प्रत्याशी हैं उनके नामों को लेकर काफ़ी गहमागहमी है, काफ़ी अफरा तफरी है। कई बार नाम जुड़ते हैं, कई बार नाम कटते हैं। तो देखना होगा कि ये चुनाव दूसरे चरण के बाद कैसा रंग लेता है। बहुत दिलचस्प चुनाव उत्तर प्रदेश का हो गया है, किसी ने कल्पना नहीं की होगी। और ये बौखलाहट सत्ताधारी दल के नेताओं में दिखाई दे रही है, बल्कि उसके हिसाब से आरएलडी एसपी के नेता तो मुस्कुराते नजर आ रहे हैं। अभी देख, जैसे एक बयान आया योगी महाराज का, योगी जी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, उन्होंने एक बड़ा दिलचस्प बयान दिया। अब पता नहीं ये बयान उन्होंने विपक्षियों को पस्त करने के लिए दिया या अपनी बौखलाहट में यूपी के खिलाफ बोल गए, अपनी पार्टी के ही खिलाफ बोल गए, नुकसान में बोल गए। उन्होंने कहा कि अगर आ, आप लोगों को आप लोगों को बीजेपी को जिताना चाहिए, क्योंकि बीजेपी अगर नहीं जीती, उनके लबो-लुबाब ये था उनके बयान का, तो उत्तर प्रदेश केरल, बंगाल और कश्मीर जैसा बन जाएगा। अब कश्मीर को थोड़ी देर के लिए अलग रखते हैं क्योंकि वहाँ आतंकवाद की समस्या रही है और वो भी जाहिर है राष्ट्र राज्य की जो सरकार सरकारें जो रही हैं समय समय पर, उनकी भी गलतियां उसमें हैं, जिन्होंने समय रहते वहाँ की पीपल्स डिसकंटेंट के वजहों को शिनाख्त उसकी नहीं की और इस तरह से उग्रवाद बढ़ता रहा। लेकिन कश्मीर अभी भी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में आय प्रति व्यक्ति आय के हिसाब से दूसरे और हिंदी के सूबाओं सूबों से बहुत आगे है। लेकिन हम बात करेंगे केरल और बंगाल पर। केरल जो है पूरे देश का नंबर वन स्टेट है विकास के मामले में। जो मानव विकास सूचकांक है उसके मामले में वो यूरोप के भी कई देशों की बराबरी करता है। और केरल हमेशा, मोदी जी की सरकार हो चाहे मनमोहन सिंह की सरकार हो चाहे इसके पहले की सरकारें हों, वो भारत के सभी राज्यों में विकास के मामले में एसडीआई ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के मामले में अव्वल रहता है। स्वास्थ्य सेवाएं, शिक्षा व्यवस्था, सामाजिक सौहार्द और शांति, इस मामले में उसका कोई बराबरी किसी से नहीं है। तो अब वो कह रहे हैं अगर आप हमें वोट नहीं देंगे बीजेपी को तो ये केरल बन जाएगा। तो भाई केरल बनना तो उत्तर प्रदेश के लिए सौभाग्य की बात होगी, यहां की जनता के लिए बहुत जबरदस्त कामयाबी होगी। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि उत्तर प्रदेश की जनता को अवश्यंभावी भारतीय जनता पार्टी को हरा देना चाहिए। ये निकलता है योगी जी के बयान का, ये अर्थ निकलता है, क्योंकि अगर जनता हरा देगी बीजेपी को तब यूपी केरल बनेगा और केरल जब बनेगा तो प्रगति और विकास में वो उछालें लेगा। इसका तो मतलब ये निकलता है। योगी जी ने क्यों ऐसा कहा, ये योगी जी ही बता सकते हैं। और दोस्तों चलते चलते दो छोटी छोटी खबरें और हम आपको आपके सामने पेश करना चाहेंगे। एक तो बहुत महत्वपूर्ण घटना हाल की है कि हरियाणा में हत्या बलात्कार के सजायाफ्ती कैदी गुर, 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 गुरमीत सिंह उर्फ राम रहीम, इनको हरियाणा सरकार ने हरियाणा सरकार ने फरलो फरलो दिया। फरलो में रिहाई की कर दी जाती है एक निश्चित अवधि के लिए, और चुनाव के दौरान किया गया। पंजाब बगल में है, पंजाब में जो गुरुद्वारा इनका है, जो डेरा है राम रहीम गुरुद्वारा में गलत बोल गया, डेरा डेरा राम रहीम, इसका इम्पैक्ट वहाँ के दलित समुदाय के कुछ सेगमेंट्स में, कुछ समुदायों में है। तो शायद माना जा रहा है कि इसको काउंटर करने के लिए कि क्योंकि चरणजीत सिंह चन्नी के मुख्यमंत्री बनने और मुख्यमंत्री का, भावी मुख्यमंत्री का चेहरा बनाए जाने से काफ़ी परेशानी में है भारतीय जनता पार्टी, अकाली दल, कांग्रेस और, और दूसरे और दल की कांग्रेस को इसकी बढ़त मिल सकती है। तो ये वो कारण समझा जा रहा है कि इनको रिहा किया गया हरियाणा सरकार द्वारा। और इसके बाद आशीष मिश्रा यानी अजय मिश्रा जो केंद्रीय गृह राज्य मंत्री हैं टेनी, उनके बेटे जो किसानों की हत्या के अभियुक्त हैं, आरोपी हैं, वो जेल में हैं, उनको कुछ ही समय के अंतराल में हाई कोर्ट से जमानत भी मिल गई, वो भी चुनाव में। इन दोनों घटनाओं को चुनाव से कनेक्ट किया जा रहा है, देखा जा रहा है, क्योंकि आश्चर्य की बात है कि इस देश में वरिष्ठ पत्रकार, मानवाधिकारी कार्यकर्ता गौतम नौलखा, डॉक्टर उमर खालिद, पत्रकार सिद्दीक कप्पन, आनंद तेलतुम्बड़े जैसे लोगों को जमानत नहीं मिलती, लेकिन ऐसे लोगों को जो बाकायदे संगीन अपराधों के मुलजिम हैं और सजायाफ्ता भी हैं एक सज्जन, उनको जमानत मिल जाती है, किसी को फरलो मिल जाता है। तो ये वाकया एक समझा जा रहा है। बिल्कुल आखिर में पत्रकारों के दमन का, दमन के लिए भी ये इतिहास याद, ये ये सप्ताह याद किया जाएगा। अब कश्मीर में कई पत्रकारों पर आ, की गिरफ्तारी हुई है, जिसमें फहद शाह, सज्जाद गुल हैं, सदीक सिद्दीक की कप्पन पहले से गिरफ्तार हैं, इन पर यूएपीए है, जबकि फहद शाह जो हैं और सज्जाद गुल जो हैं इन पर पीएसए लगाया गया है। इस मुद्दे को लोकसभा में काफ़ी जोर शोर के साथ उठाया गया और इस पर लोकसभा में जब ये मुद्दा उठा तो उस पर सरकार की तरफ से कोई जवाब नहीं दिया गया, लेकिन सांसदों ने गृह मंत्री अमित शाह से निवेदन किया कि कश्मीर के दोनों पत्रकारों की रिहाई को तत्काल इंश्योर करें और सिद्दीक सिद्दीक कप्पन की भी। और आखिरी लाइन पत्रकारों के कॉन्टेक्स्ट में कि इस वक्त, इस समय सूचना और प्रसारण मंत्रालय की तरफ से जो पीआईबी है उसकी जो गाइडलाइन जारी हुई है पत्रकारों के एक्रेडिटेशन के लिए, उसको लेकर भारी भारी बावेला मचा हुआ है। प्रेस क्लब ने और दूसरे जो प्रेस ऑर्गेनाइजेशंस हैं उन्होंने इसकी भारी आलोचना की है, प्रोटेस्ट किया है दिल्ली में, और उन्होंने अपने डेलीगेशन के जरिए मेमोरेंडम भी दिया है संबद्ध लोगों को। अब देखना है कि इस मुद्दे पर सरकार क्या करती है।